Hello guys, welcome back to our channel Zero To Infinity. आज की वीडियो में बताऊंगा, अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है, अगर आपने अपने डिवाइस को रीसेट किया, फैक्ट्री रीसेट, उसके बाद जब आप ओपन करने की कोशिश कर रहे हो, यहाँ पे ये नोटिफिकेशन आ रही है कि आपको साइन इन करना पड़ेगा। Please use, please sign in using one of the owner's account for this device, ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो उसका सोल्यूशन बताऊंगा आज की वीडियो में। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो जब भी ये प्रॉब्लम आए तो आपको क्या करना है, वहाँ पे वाईफाई वाला सेक्शन होता है, तो हमें क्या करना है, वाईफाई पे आ जाना है। वाईफाई पे आने के बाद यहाँ पे ऐड नेटवर्क पे क्लिक कर देना है। पहले तो वाईफाई से कनेक्ट कर लीजिएगा अपने डिवाइस को और ऐड नेटवर्क पे क्लिक करना है और यहाँ पे एस एस आई डी होगा। तो यहाँ से आपको क्या करना है, आपको, आपको गूगल डॉट कॉम ओपन कर लेना है। गूगल डॉट कॉम ओपन करते आपका क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। तो वहाँ से आप कोई ब्राउज़र कर, डाउनलोड कर सकते हैं जिससे आपकी सीधा डायरेक्ट सेटिंग ओपन हो जाएगी। तो मैं आप ही डायरेक्ट नहीं बता सकता, आप गूगल पे सर्च कर सकते हो, यूट्यूब पे, जिससे आपकी सेटिंग डायरेक्ट ओपन हो जाए। तो बहुत सारे ऐसे लीगल ऐप्स हैं, तो आप उनको डाउनलोड करके सीधा अपनी सेटिंग ओपन कर सकते हो। तो सेटिंग ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा हमें। तो ऑप्शन दिखेगा, कौन सा ऑप्शन है वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ से हमें जाना है एडिशनल सेटिंग में। तो एडिशनल सेटिंग में मैं आ चुका हूँ। एडिशनल सेटिंग पे आने के बाद हमें जाना है यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। तो नीचे स्क्रॉल डाउन करने पे एक ऑप्शन दिखेगा डेवलपर ऑप्शन, तो सिंपली इस पर क्लिक कर देते हैं अभी हम। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे फिर से मल्टीपल टाइप्स ऑफ ऑप्शन दिख रहे हैं हमें। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने पे एक और ऑप्शन दिखेगा हमें, तो कौन सा ऑप्शन है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे ओ ई एम अनलॉकिंग का ऑप्शन है, तो allow the boot loader to app to unlock. तो इसको हमें क्या करना, ऑन करना पड़ेगा। इसको ऑन करने के लिए हमें यहाँ पे अपना पासवर्ड भरना पड़ेगा सबसे पहले तो। तो यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड भर लेता हूँ और फिर इसको मैं यहाँ से ऑन कर सकता हूँ। तो आपको भी इस तरीके से इसको इनेबल कर लेना है। तो इसको इनेबल करने के बाद हमें क्या करना है, तो यहाँ से एक, एक दो बार इसको डबल टैप करना है, क्योंकि कभी-कभी ये इनेबल नहीं होता, आपको ध्यान से चेक करना है ये इनेबल हुआ या नहीं। इनेबल करने के बाद एक बार अपने डिवाइस को रीस्टार्ट करें और जो भी प्रॉब्लम आ रही थी वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। होप करता हूँ कि वीडियो पसंद आएगी आपको। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए।